नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग प्रयागराज GIC प्रवक्ता इतिहास प्रैक्टिस सेट 25 में। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका वो नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। हाँ, अगर आप लोग इससे पिछला प्रैक्टिस सेट 24 तक वीडियो देखना चाहते हैं तो उसका एक प्लेलिस्ट बना हुआ है जिसका नाम है UP PGT इतिहास के नाम से, और उस प्लेलिस्ट का लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ। इसके अलावा एक और आवश्यक सूचना, अभी तक आप लोगों ने मेरा संपूर्ण इतिहास का मास्टर वीडियो नहीं देखा है तो उस वीडियो का भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, तो उसको भी जाकर एक बार अवश्य देख लें। बहुत ही उसमें अच्छे क्वेश्चन का कलेक्शन किया गया है। साढ़े चार घंटे का वीडियो है, 500 क्वेश्चन सुमेलित करने वाला है जो 2000 क्वेश्चन के बराबर है। तो जल्दी से साढ़े चार घंटे का एक बार वीडियो देख लीजिए, आपको 500 यानी 2000 क्वेश्चन आपके तैयार हो जाएंगे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर वन है, इसमें ऋग्वेद के किन मंडलों को वंश मंडल के नाम से जाना जाता है? यानी ऋग्वेद के किन मंडलों को वंश मंडल के नाम से जाना जाता है? दिया है प्रथम एवं द्वितीय मंडल को, द्वितीय से सप्तम मंडल को, नौवें एवं दसवें मंडल को, आठवें एवं नौवें मंडल को। तो वंश मंडल के नाम से जाना जाता है तो वह है द्वितीय से सप्तम मंडल को जो है वंश मंडल के नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर दो है, ऋग्वेद में निम्नलिखित में से किस शिल्प का उल्लेख नहीं है? किस शिल्प का उल्लेख नहीं है? दिया है हाथी दांत पर उत्कीर्णन, या मृदभांड की संरचना, या बुनाई, या बढ़ई गिरी। तो शिल्प का उल्लेख नहीं है तो वह है हाथी दांत पर उत्कीर्णन। क्वेश्चन नंबर तीन है, विष्णु का प्राचीनतम उल्लेख कहाँ मिलता है? दिया है ऋग्वेद, सामवेद, शतपथ ब्राह्मण या गोपथ ब्राह्मण में। तो विष्णु का प्राचीनतम उल्लेख मिलता है ऋग्वेद में। क्वेश्चन नंबर चार है, मनुस्मृति में सरस्वती और द्वदस्ती सरस्वती और द्वसद्वती नदियों के बीच प्रदेश को पुकारा जाता है। किस नाम से पुकारा जाता है सरस्वती और द्वसद्वती नदी के बीच के प्रदेश को? आर्यावर्त, सप्तसिंधु, ब्रह्मावर्त या ब्रह्मर्षि देव। तो इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा सी, ब्रह्मावर्त।
क्वेश्चन नंबर पांच है, सूरा की आहुति का संबंध है। सूरा की आहुति का संबंध है, तो सूरा की आहुति का क्या संबंध है? अश्वमेघ से है या रासु से है या वाजपेयी से है या सौत्रामणि से है? तो सूरा की आहुति का संबंध किससे है? सौत्रामणि से है। क्वेश्चन नंबर छः है, मैत्रेयी संहिता का संबंध है। तो मैत्रेयी संहिता का किससे संबंध है? ऋग्वेद से, सामवेद से, यजुर्वेद से या अथर्ववेद से? तो मैत्रेयी संहिता का संबंध किससे है? यजुर्वेद से है। क्वेश्चन नंबर सात है, जैन धार्मिक ग्रंथ अंगों का संकलन सर्वप्रथम किस संगीति के अंतर्गत किया गया था? वल्लभी, पाटलिपुत्र, वैशाली या मथुरा? तो जैन धार्मिक ग्रंथ अंगों का संकलन जो है सर्वप्रथम किस संगीति के अंतर्गत किया गया था? तो ये किया गया था पाटलिपुत्र के अंतर्गत। क्वेश्चन नंबर आठ है, वज्रयान बौद्ध धर्म में बोधिसत्व की पत्नी को किस नाम से जाना जाता है? मातंगी, योगिनी, डाकिनी या तारा के नाम से? तो वज्रयान बौद्ध धर्म में बोधिसत्व की पत्नी को किस नाम से जाना जाता है? तो ये जाना जाता है तारा के नाम से। इसका आंसर हो जाएगा डी, तारा के नाम से। क्वेश्चन नंबर नौ है, प्रारंभिक जैन धर्म का इतिहास किस ग्रंथ में मिलता है? भगवती सूत्र, कल्प सूत्र, परिशिष्ट पर्वन या उक्त सभी में? तो प्रारंभिक जैन धर्म का इतिहास जो है किस ग्रंथ में मिलता है? तो ये मिलता है कल्प सूत्र में। क्वेश्चन नंबर दस है, बुद्ध ने किसकी इच्छा को ध्यान में रखकर स्त्रियों को संघ में प्रवेश की अनुमति दी थी? तो स्त्रियों को संघ में प्रवेश की अनुमति दी थी प्रजापति गौतमी, माया, आम्रपाली या यशोधरा। तो इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा ए, प्रजापति गौतमी को। क्वेश्चन नंबर दस है, अशोक के सारनाथ सिंह शीर्ष स्तंभ की फलक पर प्रदर्शित पशुओं का सही क्रम क्या है? दिया है अस, हाथी अश्व वृष सिंह, हाथी वृष सिंह अश्व, सिंह वृष अश्व हाथी या अश्व सिंह हाथी वृष। तो सही क्रम पूछा है जो सिंह शीर्ष पर स्थित है। तो इसमें पहले अश्व है, इसके बाद सिंह, फिर हाथी, फिर वृष। ये सही क्रम है, डी वाला सही होगा इसमें। क्वेश्चन नंबर बारह देखिए, कौटिल्य के अर्थशास्त्र में उल्लेखित संस्था शब्द का संबंध है। संस्था शब्द का क्या संबंध है? कौटिल्य के अर्थशास्त्र में जो उल्लेखित है संस्था शब्द दिया है वित्तीय प्रशासन से, गुप्तचर व्यवस्था से, न्याय प्रशासन से या कर व्यवस्था से। इसमें आंसर हो जाएगा बी, गुप्तचर व्यवस्था से।
तो गुप्तचर दो प्रकार के होते थे, एक संस्था नाम था और एक था संचार। तो दो प्रकार से, तो यहाँ संस्था न देकर संचार भी देगा तो गुप्तचर व्यवस्था हो जाएगा। यानी दो प्रकार का उल्लेख किया है कौटिल्य अपने अर्थशास्त्र में। गुप्तचर व्यवस्था में एक संस्था एक संचार, दोनों जो है गुप्तचर व्यवस्था से संबंधित हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह देखिए, मौर्य समाज में सात वर्गों में विभाजित होने का उल्लेख निम्नलिखित में से किस में मिलता है? अशोक के शिलालेख में, पुराण में, या मेगस्थनीज की इंडिका में, या कौटिल्य की कौटिल्य का अर्थशास्त्र में। तो ये मिलता है मेगस्थनीज की इंडिका में। यानी मौर्य समाज के सात वर्गों में विभाजित होने का उल्लेख किसमें मिलता है? मेगस्थनीज की इंडिका में मिलता है। इसमें सात वर्गों में उल्लेख किया है समाज को। सात वर्ग कौन कौन थे देख लीजिए। पहला दार्शनिक था, दूसरा कृषक, तीसरा अहीर, चौथा कारीगर या इसी को शिल्पी कहा जाता था, पांचवा था सैनिक, छठवां था निरीक्षक और आठवां था सभासद। ये सात प्रकार के समाज के वर्गों को बांटा था मेगस्थनीज जो अपनी पुस्तक लिखा था इंडिका में। क्वेश्चन नंबर चौदह देखिए, निम्नलिखित में से अशोक के किस अभिलेख में पांच यवन राजाओं का उल्लेख मिलता है? पांच यवन राजाओं का उल्लेख मिलता है। तेरहवां शिलालेख, द्वितीय या सातवां स्तंभ लेख या प्रथम लघु शिलालेख। तो इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ए, तेरहवां शिलालेख में। पांच यवन राजा तेरहवां शिलालेख में। तो कौन कौन थे पांच यवन राजा? तो एंटियोक, तुर्मय, अंतकीनी, मग और अलिक सुंदर, ये राज्य थे यवनों के, विदेशी राजाओं के। क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखिए, अशोक के शासनकाल में कुमार कहाँ नियुक्त थे? अशोक के शासनकाल में कुमार जो है कहाँ नियुक्त थे? दिया है तक्षशिला तोसली उज्जैनी, या तक्षशिला उज्जैनी जूनागढ़, तक्षशिला तोसली सोपारा, या उज्जैनी मथुरा, या ईरागुड़ी। तो इसमें आंसर हो जाएगा आपका ए, तक्षशिला तोसली और उज्जैनी में। क्वेश्चन नंबर सोलह है, अशोक के किस शिलालेख में चोल, पांड्य, केरल पुत्र और सतीपुत्र को पड़ोसी शक्तियों के रूप में उल्लेखित किया गया है? तो कौन सा शिलालेख है? इसमें दिया है शिलालेख, शिलालेख तेरहवां, शिलालेख आठवां या लघु शिलालेख। यहाँ पर देखिए मिसप्रिंटिंग में शिलालेख द्वितीय होगा यहाँ पर। इसका आंसर ये होगा शिलालेख द्वितीय में, शिलालेख द्वितीय, इसको याद रखिएगा। पांच पड़ोसी जो शक्तियां थी उल्लेख किया गया है शिलालेख द्वितीय में। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, निम्नलिखित में से किस शासक को भारत में सर्वप्रथम स्वर्ण मुद्रा जारी करने का श्रेय दिया जाता है?
तो सर्वप्रथम जो है स्वर्ण मुद्रा जारी करने का श्रेय दिया जाता है कौन है? कुजुल खटफिसस या कनिष्क या बीम कटफिसस या मेनेंडर। इसमें आंसर हो जाएगा डी, मेनेंडर। क्वेश्चन नंबर 18 है, भूमिदान का प्राचीनतम साक्ष्य किसके अभिलेखों में मिलता है? मौर्यों के, कुषाणों के, सातवाहनों के या गुप्तों के? तो ये मिलता है सातवाहनों के। क्वेश्चन नंबर 19 है, संगम साहित्य में कावेरी पट्टनम का संबंध किससे है? संगम साहित्य में कावेरी पट्टनम का संबंध किससे है? चोलों से है, पांड्यों से है, चेरों से है या उपयुक्त में से कोई नहीं? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए, चोलों से है, कावेरी पट्टनम चोलों से है। क्वेश्चन नंबर 20 है, निम्नलिखित राजवंशों में से किसने शीशे के सिक्के चलाए? मौर्य, सातवाहन, पश्चिमी सत्रप या गुप्त? इसका आंसर हो जाएगा बी, सातवाहन ने। तो सातवाहन ने जो है अधिकांश सिक्के इनके जो है शीशे के ही होते थे, लेकिन और भी सिक्के चलाए थे जैसे तांबे हैं, कांसे हैं, पोटीन है, ये सब भी सातवाहन वंश के शासकों ने जारी किया था, लेकिन अधिकांश सिक्के जो है शीशे के ही होते थे। क्वेश्चन नंबर 21 देखिए, आकृति युक्त सिक्कों का प्रचलन भारत में सर्वप्रथम यहाँ पर दिया है किसने किया था? शकों ने, पार्थियों ने, कुषाणों ने या हिंद यवनों ने? इसका आंसर हो जाएगा डी, हिंद यवनों ने। आकृति युक्त पूछा है इसमें, तो आकृति युक्त सिक्कों का प्रचलन भारत में सर्वप्रथम किसने किया था? हिंद यवनों ने। क्वेश्चन नंबर 22 है, अदेव मात्रक भूमि क्या थी? अदेव मात्रक भूमि क्या थी? ऑप्शन देखिए दिया है, वह भूमि जिसमें बिना वर्षा के अच्छी खेती हो सके, वह भूमि जिसमें बिना वर्षा के अच्छी खेती न हो सके, या बंजर भूमि या कृषि कार्य के लिए अनुपयुक्त भूमि। तो इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा ए, वह भूमि जिसमें बिना वर्षा के अच्छी खेती हो सके। क्वेश्चन नंबर 23 है, भागवत धर्म के प्रवर्तक कृष्ण के गुरु थे। भागवत धर्म के प्रवर्तक कृष्ण के गुरु थे, तो कृष्ण के गुरु कौन थे? घोर अंग्रिस, वासुदेव, सकर्षण या प्रघुन्न। तो इसमें आंसर हो जाएगा ए, घोर अंग्रिस। क्वेश्चन नंबर 24 है, नयनार कौन थे? शैव धर्मावलंबी, शाक्त या वैष्णव धर्मावलंबी या सूर्य उपासक। तो नयनार जो है एक शैव धर्मावलंबी थे और यह आंदोलन द्रविड़ देश में चला था, पल्लव और चोल के राजाओं के संरक्षण में चलाया गया था नयनार।
क्वेश्चन नंबर 25 देखिए और अंतिम क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से पाशुपत संप्रदाय का प्रवर्तक कौन है? लकुलिश, कुशिक या गार्ग या सुबंधु? इसका आंसर हो जाएगा ए, लकुलिश। तो पाशुपत शैवों का सबसे प्राचीन संप्रदाय है और इसकी उत्पत्ति ऐसा माना जाता है कि ईसा पूर्व दूसरी सदी में है। तो इसके जो है पाशुपत संप्रदाय के प्रवर्तक थे लकुलिश। तो ये थे क्वेश्चन आज के लिए। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।